नमस्कार देश की बात में आपका स्वागत है मैं हूँ अखिलेश शैमा आज हम दिखाएगे किस तरह से बिहार में बार्ण ने तबाही मचाई है एंडी टीवी की टीम उन इलाकों में पहुंची है और वहां से ग्राउंड रिपोर्ट्स भी भेजी है वह हम आपको दिखाएंगे लेकिन पहले बात कर लेते हैं जम्मु कश्मीर की जहां आज तीसरे और अंतिम चरण के लिए मतदान संपन हुआ पाज बजे तक 65 पतिशा से जादा मदान की खबर आई है साथ जिलों की 40 सीटों पर वोट डाले गए है इनमें कश्मीर घाटी की 16 और जम्मु की 24 सीटे हैं यह सबसे महत्वपूर्ण चरण माना जा रहा है इसमें 415 उम्मीदार मैदान में है जिनकी किसमत करीब 49 लाख में बंद कर दी इस चरण में 29 महलाएं उम्मीदार भी अपनी किसमत आजमा रही है जम्मु क्षत्र की अधिकांश सीटों पर कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच सीधी टक्कर है लेकिन कश्मीर की अधिकतर सीटों पर त्रिकोणी या फिर बहुकोणी मुकाबला माना जा और आज के चरण के मतदान के साथ ही जम्मु कश्मीर में विधान सभा चुनाओ के लिए मतदान संपन हो गया है यह तीन चरणों में हुआ था इस पर अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे सयोगी नजीर मसुदी जम्मु कश्मीर में तीसरे और आखरी चरण की पोलिंग एक्तिताम हो चुकी है और आज वोट्रू ने चार सो पंदरां उमिदवारों की किस्मत का फैसला किया है यहां जम्मु में बी जे पी के लिए सबसे बड़ा टेस्स यह है क्या वो अपनी जो पार्लमेंट में जो उन्होंने परफॉर्मनस दिखाई थी उसको बरकरार रखेंगे यहां कांग्रेस यहां उनसे सीटे छीन लेगी क्योंकि अधिक अक्सर जगों पे यहां एलाइस एनसी एलाइस के तोर पे कांग्रेस के ही कंडिडेट जमों में एलेक्शन लड़ रहे हैं ज्यादा सीटों पे और कश्मीर गाठी के नौत कश्मीर में 16 सीटों पे एलेक्शन हो रहे हैं वहां ने सिर्फ नैशनल कांफरंस के लिए एक बड़ा टेस्ट है कि आज कितनी सीटें बोलेंगे बलकि जो चोटी पार्टियां हैं चाहे पीपलिस कांफरंस हो या इंजीन रर रशीद की एई आ करदी का वोट था जजबाद पे वोट मिला था या जमीन पे उसका सचमुच में असर है और आज भी वोट मिलेगा उसके मिदवारों को सजाद लौन की पार्टी के लिए एक इम्तियान है कि वो कही सीटों पे लड़ रहा है और पीडीपी जो तकरीबन बिखर चुकी थी इलक्शन से पहले कही लोग उसमें वापस आ गई उसके लिए भी वो कितनी सीटे लेगी और नैशनल कॉनफरंस के लिए कि वो कहां तक जा सकी गी क्या वो सिंगल लाजजस पार्टी बनेगी और काम तक बनेगी या जो बहुमत के करीब आ सकती है या नहीं कि वो उनका दा की और अब बात कर लेते हैं बिहार की जहां बार्ड ने हाहाकार मचा रखा है बिहार में कई नदियां उफान पर हैं कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं पिछले दिनों तेज बारिश और नेपाल से छोड़े गए पानी ने बिहार में खूब बरबादी मचाई है कई जिलों में घरों में पानी घुस गया कई तडबंदों के तूटने के बाद गाउ और सीता मड़ी में हालात जादा खराब हैं खेतों और घरों में पानी हैं लोग छटों पर रहने को मजबूर हैं राहत और बचाव दल नावों के जरीए लोगों तक पहुँच रहे हैं और एंडी टीवी की टीम उन जगों पर पहुँच रही है जहां बांड ने बरबादी मचाई है वहां के हालात आपके सामने ला रही है सीता महनी जेले के कई अलाके पानी में डूबे होगे हैं SDRF की टीमें रेस्क्यू ऑपरेशन में जूटी हुई हैं प्रभाकर किये ग्राउंड रिपोर्ट खेत डूबे, गाउं डूबे छटों पर रहने को मजबूर लोग बोट के जरीए हो रहा है रेस्क्यू ये तस्वीरें बिहार के सीता मन ही जिले की हैं ये उन इलाकों में हैं जहां बाढ का सबसे ज्यादा आसर दिख रहा है SDRF की टीमें तैनाथ हैं, बोट के जरीए रेस्क्यू हो रहा है कोसी बागमती और गंडक ने बिहार के 13 जिलो में कहर बर पाकर रखावा है और हम अभी मौजूद हैं सीता मडी में यहां बागमती नदी ने बांध में तूट की थी, तीन जगों पर तूट हुई है और उसके चलते बहुत बड़े जो रिहाईसी इलाके हैं, उसमें पानी फैल गया है बहुत सारे गाओं जो हैं, वो पानी में डूबे वे हैं अगर मैं आपको दिखा सोगों कैमरे के नजर से तो ये घर पानी में डूबा हुआ बहुत सारे गाउं आपको दिखेंगे नैशनल हाइवे भी आपको दिखेंगे और इधर गाउं को आप देखेंगे तो ये पूरा का पूरा खेत का इलागा था जिसमें अभी हम SDRF State Disaster Relief Force की जो टीम है उसके साथ ये Rescue टीम है और ये जो लोग भंसेवे हैं या लोग जिनको कुछ समान को लाना होता है उनके लिए SDRF और NDRF ये दो टीमें जो हैं वो सरकार के तरफ से Deputed हैं और लोगों को निकालने के लिए ये लगतार जो है मैदान में जुटे रहते ह SDRF की टीमें दिन राथ, राहत और बचाव कार्या में लगी हुई है लेकिन ये इतना आसान नहीं है कई तरह की दिक्कतें पेशा रही है Rescue टीम का कहना है कि काम काफी मुश्किल है क्योंकि सिर्फ लोगों को ही सुरक्षित नहीं निकालना है बल्कि उनके मवेशियों को भी निकालना है यह बताए कि आप लोग तो पिछले दो दिन से हां हैं किस तरह की दिक्कते आती हैं क्योंकि बहुत बड़े हिलाके में पानी फैला है बहुत लोग फंसे वे इसमें काफी जानवाल कौल हम लोग लगभक सड़ेपांसो आदमियों के निकाले और 200 से ज्यादा बक्रियों को भी निकाले यहां के जानता ऐसा है कि बक्री को छोड़कर और निकलना नहीं चाहता है जिस घर में हम लोग जाते हैं तो हम लोगों को यहां के पब्लिक धंकी भी देती है अब बोलते हैं कि बोट को भी फाट देंगे और जब तक हमारे घर का पूरा साजों समाह नहीं नि कि जो ना रेप दिया जाए ताकि हम उस गाहों तक असानी से पहुंच सके हर घर घर से यह जो रेप बोल रहा है रेप मतब यह रिप्रेजेंटेटिव की बात कर रहा है देखिए आपको मैं दिखाओं इनके साथ जो दिक्कते होती है वो यह है यह पानी में है आप यहां फस जाती है और दूसरी जो सबसे बड़ी दिक्कत है कि बहुत सारे लोग हैं जो अपने साथ अपने जानवरों को बक्रियों को छोटे भैंस को वो बोलते हैं कि इन बोटों पे निकाली है जो की एक तरह से पॉसिबल नहीं है इनके लिए भी मुश्किल की बात होती है हालात खराब हैं पानी के बीच लोग फसे हैं इन तस्वीरों को देख कर ही समझा जा सकता है कि बाढ़ का प्रकोप कितना भयानक है बिहार के सीतामणी से प्रभाकर कुमार एंडी टीवी इंडिया हालात यह हैं कि हजारों लोगों को अपने घर छोड़ने पड़ रहे हैं उचाई पर जाना पड़ रहा है हाईवे के किनारे इन लोगों को आशियाना बनाना पड़ रहा है ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि किस तरह ये लोग अपनी जिन्दगी गुजार रहे हैं, सरकार की ओर से सामुदा एक किचन बनाए गए हैं, जिनसे इन्हें खाना मिलता है, इनमें से अधिकांश बहत गरीब तपके से हैं। इस शिवरों में बड़ी-बड़ी संख्यावें बच्चे भी हैं, यहां इन बच्चों की देखबाल करना बड़ी चुनौती हैं, बच्चों के लिए अलग से सेंटर बनाए गए हैं, जहां उन्हें नरसरी राइम्स और कविताएं सिखाई जा रही हैं। उनके खाने का खास तेरह जिलों में कोसी, बागमती और गंड़क की आई अचानक बाढ़ ने लगभग तबाही सी मचा दी है। तेरह जिले इससे प्रभावित हुए हैं और साथ जगों पे बांध दूता है, जिसके चलते हैं गाउं में, पंचैतों में, घरों में पानी घुज गया है। और शरन लेते हैं, वो आपको मैं दिखाऊं वो जिन्दगी कैसी होती है, यह हाइवे है, और यह जो आप काला प्लास्तिक का तंबू देख रहे हैं, मीरों तक आपको ऐसे ही दिखेगा यह तंबू लगा हुआ, यह लोग जो हैं, अब इनका जब तक पानी वापस नहीं चला हैं, सरकार को तरफ से इनके लिए यह जो टेंट आप देख रहे हैं, काला तंबू जो है, वो दिया जाता है, उसके अलावे कम्मुनिटी किछन चला जाता है, इन्हें सूखा राशन भी दिया जाता है, और यह देखे जानवर के चारे की तैयारी कर रहे हैं, इनके जो जा करेंगे, जब तक यह पानी वापस नहीं चलाया था, इनके लिए रोज की जिंद्गी है, काफी जद्दो जहद वाली होगी, क्योंकि धूफ हो, बरसात हो, सब भी मौसम में इनको यहीं पे बैठना पड़ेगा, इसी जगह पे रहना पड़ेगा, चाची, यह बताईए कि आपका गाहों कहां पे हैं, आप यहां क्या कर रही है, हाइवे रोड पे? जब तक पानी नहीं जाएगा, तब तक आप यही रहेगा? यह जो चारा कटा हुआ है, यह मवेशी के लिए चारा है, यह भूसा आपको दिख रहा है, और यह सारे मवेशी जो हैं, इन के लिए इनके रोज मरदा के लिए, इनके एकॉनमी के लिए, इनके financial survival के लिए बहुत जरूरी होता है, तो कुल मिला के, जब तक पानी बापस न सिता मडी से प्रभाकर कुमार एंडी टीवी और बाद से निपटने के लिए पूरा प्रशासनिक अमला मैदान में अधिकारी राहत शिवरों में पहुंच रहे हैं लोगों को खाना दिया जा रहा है जमीनी हालात पर नज़र बना कर रखी गई है मुजफर जिला भी एक खासा प्रभावी थे एंडी टीवी ने बात किये जिले के डीम सुब्रत से लिए अभी जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि बादमती नदी के जलस्तर में बिर्धी के कारण लोगों का विस्ताफन हुआ है तो हम लोगों ने कल से ही यहां पर कॉम्मूनि संख्या हम लोगों ने 20 कर दिया है तो वहां पर काफी लोगों को खाना खाने में सुविदा हो रही है इसके अतरिक्त जो हम लोगों का स्वास्थ कैम्प है वहां डेड़ सो से ज्यादा मरीजों का इलाज हो चुका है दवाईयां प्रयाप्त मात्रा में उपलब्ध है इस हम लोगों के पास आता है सुधा के माध्यम से खरीद करके तो बच्चों को उपलब्ध कराया जाता है इनको पढ़ाया भी जा रहा है यह आज सुभा से ही प्रारंब हुआ है जो कि पानी जो है सितामडी का आज कल भी पितौंजिया वगरह में फैला था कल दिन के बाद से और आज से जो है इसमें काफी लोगों का विस्थापन इधर देखा जा रहा है वाटर का क्या सिचेशन है वाटर जो है वह स्टेबल है लेकिन नए इलाकों में फैल रहा है जो अनकन्वेंशनल इलाके हैं जहां पहले फ्लड का पानी नहीं पहुंचता था जो तडबन छुइंदर हम लोगों ने बनाया है इसकी अतरीक्त पसू के चिकितस्या की ववस्था दवाइयां सारी सुविधाएं हम लोगोंने सुनुश्षित कराई है और कॉम्यूंटी किचन 20 हम लोगोंने कटरा में शुरू किया है 12 यहां सुरू हो गया और 8 10 कॉम्यूंटी किचन हम लोग साम तक अतिरिक्त जो है यहां प्रारम करेंगे ताकि लोगों को घर के पासी जहां वो भी स्थापित होकर करके आएं पॉलिथीन सीट्स और आई में 5000 हम लोगों ने पहुंचा दिया है जिसका वित्रन साम तक हो जाएगा 5000 कट्रा में हम लोगों ने दिया है अगर अतिरिक भी पॉलिथीन सीट्स की आवसकता होगी तो वह हम लोग उपलब्द कराएंगे इसके अतिरिक जो मानिय मुखमंत्री जी की घोसना है जो जी आर की रासी हम लोग देते हैं तो अगले एक से दो दिन में जो पंचायत अस्तर की और प्रखंड अस्तर की निगरा गया है इन बच्चों की देखबाल करना बड़ी चुनाओती है यहां पर बच्चों के लिए नरसरी राइम्स और कविताय भी उनको सिखाए जारी उनके खाने का भी खास इंतिजाम किया है हर के माहर क्या है गोल हर के माहर क्या है गोल जंता गोल सुरत गोल गारी के पढ़िये है गोल बिहार के तेरह जिले बाड से प्रवावित हैं बागबती कोशी और गंड़क ने कहर बरपाया हुआ है और जगा जगा पर रिलीफ कैंप से जो खबरें आपको दिखाते हैं वह खबरें तबाही की खबरों के बीच में एक खबर आपको यह दिखाते हैं यह चोटे बच्चे प्रोग्राम होता है वह दिया आता है जिसमेंने अलग से दूद दिया आता है अलग से पल दिया है ताकि इनके पोशन का पुरा ध्यान रखाया सब्सक्राइब आप देखिए यह खुबसूरा तन सुखत तस्वीर है बिहार के मुझफरपूर से एक सेंटर की बच्चे कैसे राहिम्स पढ़ड़ है है यह ग्या है यह लिए और तीन से छे साल के बच्चे को साला पूर इसकूल जाने से पहले का तयारी आंगनबारी के द्रों नहीं जाता है राहिम्स हो गया गेंस ऑगया वैसा छी शोटे-चोटे अक्टीटीस करा जाता है जिनसे वह यहां पे इस यह बात है वो क्या मंडी टू सटर्डे इनका मेनु निधारित किया गया है और उसी मेनु के अनुसार इनको खाना अंगनबारी केंद्र पर प्रवाइड किया जाता है चुकि अभी कल से फ्लड आया हुआ हमने यह क्यांपा सुभा में चालू करवाया है तो अब से जो आंग कितने बच्चे होंगे जो अभी आपके सेंटर में और इसका बेनेफिट उठा रहे हैं यहां पे राउंड हंडेड होंगे और ऐसे करके हमारे जितने भी सेंटर बंजे उसमें राउंड हंडेड या 90 प्लास उपर है प्लाइब यहां प्लाइब आपके जो है एक सेंटर पे सो बच्चे होते हैं और इस तरह के चार सेंटर्स के वल इस जगह पर चल रहे हैं अगर पूरे जिले की बात करेंगे तो काफी बड़ी संख्या में बच्चे प्री स्कूल का फैदा उठा रहे हैं इनके इनको नुस पॉस्टिक भोजन की बिवस्टा की आती है बिहार से आपको जो तस्वीरे दिखा रहे हैं वो ज्यादा तस्वीरे जह है वो दुखी करने रही है बाड़ शेहरी से लेकिन ये तस्वीर जो है उन भीड में एक सुखत तस्वीर है और आपको इन तस्वीरों के साथ हम पॉड़ा दी गई ये घटना जहासी के पास लेलिदपुर की है तिरुवनंदपुरम से नई दिली जाने वाली केरला एक्सप्रेस टूटी पट्री पर चला दी गई ट्रेन के जहासी पहुंचने पर यात्रियों ने जम कर हंगामा किया यात्रियों की सुरक्षा से खिलवार तूटी पट्री पर चला दी ट्रेन जहासी के स्टेशन पर यात्रियों का ये हंगामा ऐसे ही नहीं है ये एक बड़े खत्रे से बच कर आए है यूपी के ललितपूर के पास ललितपूर दैलवाडा के बीस सोमवार को पट्री पर मरमबच चल रही थी इस दौरान तिर्वनंद पुरम से दिल्ली जा रही केरल एक्सप्रेस को तूटी पट्री से गुजार दिया गया बताया जा रहा है कि ट्रेक पर काम कर रहे रेल करमचारियों ने ट्रेन को रोकने के लिए लाल जंडी दिखाई ड्राइवर की नजर जब लाल जंडी पर पड़ी तो उसने एमरजेंसी ब्रेक लगाए लेकिन तब तक ट्रेन के तीन कोश तूटी पट्री से आगे निकल गए थे इसके बाद ट्रेन के जहांसी पहुँचने पर ट्रेन में मौझूद यात्रियों ने जम कर हंगामा किया तब तक जागे ट्रेवर ने कंट्रोल कर ले तो भी चार पास दब दे यात्रियों ने जहांसी में रेलवे के खिलाप नारे बाजी की उनका घुसा रेलवे की लापरवाही पर था मौके पर पहुँची आरपीएफ ने किसी तरह यात्रियों को समझा कर ट्रेन को रवाना किया रेलवे की ओर से घटना की जाच कराने की बात कही गई है गनीमत ये रही कि एक बड़ा हासा टल गया और जानमाल का लुक्सान नहीं हुआ ये लापरवाही बहुत महंगी साबित हो सकती थी ब्यूरो रिपोर्ट एंडी टीवी इंडिया तो देश की बात में आज इतना ही लेकिन आपका ही मत जाईए क्योंकि ब्रेक के बाद राजस्तान के मुख्यमंत्री भचनलाल शर्मासर नीरी कुलपती की खास मुदाकान